Maharashtra के शासन की बागडोर न Uddhav Thackerey के हाथ में थी और न है। नतीजा ये कि राज्य कोरोना की जाल में पूरी तरह से फंस चुका है। Uddhav Thackerey की तमाम कोशिशें नाकाम साबित हो रही हैं। उद्धव सरकार अपने निकम्मेपन के चलते विपक्ष के निशाने पर तो है, अब प्रदेश की जनता भी इस जुगाड़ की सरकार से परेशान हो गई है। ऐसे में महाराष्ट्र के पूर्व सीएम और BJP नेता Narayan Rane ने राज्यपाल Bhagat Singh Koshyari से महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग की। उनका कहना है कि महाराष्ट्र सरकार कोरोना वायरस को रोकने में नाकाम साबित हो रही है। राणे ने कहा कि ठाकरे सरकार कोरोना संकट को संभाल नहीं सकती है। इस सरकार के पास क्षमता नहीं है। ये सरकार कोरोना से निपटने में विफल रही है, इसलिए यहाँ राष्ट्रपति शासन लगाना चाहिए। उन्होंने कहा कि सरकार लोगों के जीवन को बचाने में सक्षम नहीं है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री सरकार चलाने में सक्षम नहीं है। Narayan Rane ने कहा कि कोरोना राज्य में गहरा संकट पैदा कर रहा है। महाराष्ट्र में कोरोना की स्थिति गंभीर हो रही है। मरीज और मौतें बढ़ रही हैं। राज्यपाल को इसे गंभीरता से लेना चाहिए और महाराष्ट्र और मुंबई में मौतों को रोकना चाहिए। इस संबंध में प्रयास किए जाने चाहिए। नगर निगम और राज्य के सरकारी अस्पतालों की हालत खराब है। अस्पताल में प्रवेश न मिलने से कई मरीजों की मौत हो चुकी है। ऐसी स्थिति में ये नहीं कहा जा सकता है कि सरकार ध्यान दे रही है। ये सरकार स्थिति को संभाल नहीं सकती। राणे ने महाराष्ट्र सरकार को कटघरे में खड़ा करते हुए कहा कि कोरोना से निपटने में सरकार विफल रही है। राज्य में लगभग एक हजार मौतें हुई हैं, इसलिए गवर्नर को इस सरकार पर विचार करना चाहिए और स्वास्थ्य सेवा के संदर्भ में उन्हें सेवा प्रदान करने के संदर्भ में निर्देश देना चाहिए कि नगर पालिका और राज्य के सरकारी अस्पतालों को सेना को सौंप दिए जाने पर ही स्थिति में सुधार हो सकता है। महाराष्ट्र कोरोना का सबसे ज्यादा प्रभावित राज्य बन चुका है और अब तक राज्य में पचास हजार से ज्यादा कोरोना संक्रमित मरीज पाए गए हैं। कोरोना का आंकड़ा हर दिन तेजी से बढ़ता जा रहा है। ऐसे में राज्य में प्रमुख विपक्षी दल BJP अब सीएम Uddhav Thackerey की महाविकास अघाड़ी पर आक्रामक हो गई है। Report, news of India.